studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, studyiq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। आज बात करेंगे भारत के सबसे लंबे चलने वाले केस की। करीबन अड़सठ दिनों तक इस केस की हियरिंग चली थी, सुनवाई हुई थी और सुप्रीम कोर्ट के इतिहास की सबसे बड़ी बेंच, तेरह जजेस की बेंच अब तक की सबसे बड़ी सुप्रीम कोर्ट के इतिहास की बेंच इस केस में बैठी हुई थी। सत्तर कंट्रीज़ के, सत्तर देशों के कॉन्स्टिट्यूशन को, संविधान को इस केस में कंपेयर किया गया था, इस केस को समझने के लिए, ठीक तरह से उसका जजमेंट देने के लिए। और इसके बाद में सात सौ तीन पन्नों का जजमेंट तैयार हुआ था, जिसके बारे में कहा जाता है कि उस जजमेंट के बाद Indian Democracy को एक तरह से बचाया गया था। ये केस है भारतीय संविधान के सबसे महत्वपूर्ण केसों में से एक, Kesavananda Bharati versus state of Kerala case. आज आपको सब कुछ इस केस के बारे में बताने वाले हैं और बहुत ही सरल तरीके से आपको ये पूरा केस एक कहानी के तौर पर समझ में आ जाएगा। कैसे इस केस के दौरान लंबी खींचतान चली सरकार के और जुडिशरी के बीच में, पार्लियामेंट के जुडिशरी के बीच में, कैसे इस केस के ख़त्म होने के बाद में सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस से अपना बदला निकल निकाला था, उनसे कैसे बदला लिया था, ये भी आपको बताएंगे। और ये सब कुछ UPSC के हिसाब से अगर देखा जाए तो UPSC सीएससी के लिहाज से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है यहाँ पे आपके लिए, क्योंकि यहाँ पे आपको एक लैंडमार्क जजमेंट के बारे में पता चलेगा सुप्रीम कोर्ट के Kesavananda Bharati Case के। साथ ही साथ में आपको यहाँ पे जुडिशियल रिफॉर्म्स के बारे में पता चलेगा, कई Constitutional Amendments के बारे में पता चलेगा, आपको ज़मींदारी सिस्टम और लैंड रिफॉर्म्स के बारे में भी पता चलने वाला है। और ये सब कुछ आपके जी एस टू के पेपर के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। तो शुरुआत करते हैं आज इस केस को। तो आज़ादी के पहले जब हम ब्रिटिशर्स के अंडर में थे, उस समय पर एक सिस्टम हुआ करता था, ज़मींदारी सिस्टम, ज़मींदारी प्रथा। ये वो सिस्टम था जिसमें मैक्सिमम जो ज़मीन थी, ज़्यादातर जो ज़मीन हुआ करती थी वो ज़मींदारों के पास होती थी, उनको दे दी जाती थी, और बाकी जो ज़्यादातर लोग होते थे वो ज़मीन पर ज़मींदार की काम करते थे। इन इन लोगों को खेतीहर मजदूर होने का तो दर्जा मिल जाता था, लेकिन इनका हक नहीं मिलता था। और इस तरह का अन्याय, इस तरह का सोशल इनजस्टिस ये पूरे भारतवर्ष में लगातार उस समय पर चल रहा था। इन्हीं सब के चलते ब्रिटिश राज में जब ये इनजस्टिस, इस तरह के कई और इनजस्टिस भी होते थे लोगों के साथ में, लेकिन इन्हीं सब के चलते नाइनटीन फोर्टी में, उन्नीस सौ चालीस में केरला में जन्म होता है Kesavananda Bharati का। किसी को नहीं पता था उस टाइम पे कि ये जो बच्चा, ये जो आज इस बच्चे का जिसका जन्म हुआ है, ये आगे जाके नए भारत में एक बहुत बड़ा बदलाव करने वाला है। यहाँ पे अब सात साल के जब ये हुए, इनका बचपन से ही धर्म कर्म में और साथ ही साथ में आध्यात्म में बहुत ज़्यादा रुचि थी। सात साल की उम्र होती है और सात साल की उम्र में Kesavananda Bharati ने भारत को आज़ाद होते हुए देखा। भारत ने आज़ादी की अपनी पहली सांस ली। यहाँ पे अब जब ब्रिटिश राज ख़त्म होता है तो भारत के अंदर अपनी इकोनॉमी और सोशल, एक तरह से कहा जाए कि सोशल कंडीशंस को बेटर करने के लिए यहाँ पे काम करना शुरू कर दिया भारत ने।
भारत में अब काम करना ये सब शुरू होता है और तीन साल गुजरते हैं तो 1950 में हमें अपना संविधान मिलता है। संविधान मिला भारत को और यहाँ पे लोगों को पता चले उनके अधिकार, कि उनके अधिकार क्या क्या हैं। अब जब लोगों को अधिकार मिल गए, 1950 का समय आ चुका था, तो 1950 से 1951 ये वही समय था जब भारत में ये जो ज़मींदारी सिस्टम चला आ रहा था पहले से, इसको हटाने का ये फाइनल किया गया, निश्चय किया गया कि अब इसको हटाया जाएगा और इसके लिए कानून लाए जाएंगे। और ये फाइनल हुआ कि कई सारे ये जो ज़मींदारी एबोलिशन एक्ट है, इसके तहत कई सारे ऐसे कानून आएंगे, लैंड रिफॉर्म्स एक्ट्स आएंगे कई सारी स्टेट्स में, अलग अलग राज्यों में। इनमें बेसिकली किया क्या जाएगा कि हर व्यक्ति को लिमिट कर दिया जाएगा कि हर व्यक्ति कितनी ज़मीन अपने पास रख सकता है। कुल मिला के ज़मीन रखने पर सीमा लगा दी जाएगी और जो ज़मीन का एकत्रीकरण जो होता था वो ज़मींदार करते थे, इसको रोकने के लिए ये सब किया जा रहा था। अब यहाँ पे एक तरह से ये बहुत ज़्यादा अच्छा भी था, क्योंकि इससे सोशल इनजस्टिस जो था, जो एक्सप्लॉयटेशन होता था, शोषण होता था लोगों का, पीजेंट्स का, ये सब खत्म होता। लेकिन इसका ज़मींदारी एबोलिशन एक्ट का दूसरा पहलू भी था। ये वो पहलू था कि जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के जो राइट टू प्रॉपर्टी था लोगों का, ज़मींदारों ने ये कहना शुरू किया यहाँ पे कि हमारे ये कॉन्स्टिट्यूशन का जो हमारा संविधान है, इसका राइट टू प्रॉपर्टी जो हमें मिला है, ये उसका हनन है। यहाँ पे उसका हनन हो रहा है और हमारे मौलिक अधिकारों का यहाँ पे हनन हो रहा है। और इसी के चलते पूरे भारत भर, पूरे भारत में से ज़्यादातर जितने भी जो ज़मींदार थे, इन लोगों ने इन कानूनों के ऊपर, ये जो कानून लाए गए थे, लैंड रिफॉर्म एक्ट जो लाए गए थे सरकार के द्वारा, इनके ऊपर पिटीशन डालना शुरू कर दी हाई कोर्ट्स में। यहाँ पे अब हाई कोर्ट्स में आए दिन पिटीशन आती थी और अचानक से ये सब एक माहौल बन गया देश में, बोलना शुरू कर दिया ज़मींदारों ने कि हमारी ज़मीन हमसे बिना पूछे, बिना कुछ कहे सुने हमसे छीन ली गई है। दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हैं, अगर आपका सपना इस एग्जाम को क्रैक करना, आईएएस बनना, यहाँ पर भारत का best affordable education platform studyiq आपने लेकर आया एक programme P2I, prelims to interviews programme का नाम है, और यहाँ पर आपको प्रीलिम्स से लेकर के इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। हैंड रिटन नोट्स मिल जाते हैं, स्टडी मटेरियल मिल जाता है, यहाँ पर आपको हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश तीनों भाषा में बैचेस मिल जाते हैं। कई सारे आपको और भी फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं यहाँ पर। साथ ही साथ में मॉर्निंग बैच, इवनिंग बैच है, अपनी सहूलियत के हिसाब से, अपने समय के हिसाब से आप यहाँ पे एक बैच चूज़ कर सकते हैं। और जब आज आप इस बैच को चूज़ करेंगे तो जो नीचे आपको कोड दिख रहा है वीजे लाइव स्क्रीन पर, आपको इस कोड को यहाँ पे लगाना है और इस कोड को लगाते ही आपको जो सत्तर हज़ार का कोर्स है वो twenty nine thousand nine hundred ninety nine में मिल जाता है। आप यहाँ पे एक बहुत बड़ा डिस्काउंट तो लेंगे, साथ ही अपनी तैयारी को मजबूत बनाएंगे। आपको करना सिर्फ ये है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे, वहाँ पर आपको सारे बैचेस के लिंक मिल जाएंगे, P2I का भी लिंक होगा। जो आप यहाँ पे P2I के बैच पे इस कोड को लगाएंगे वीजे लाइव को सिलेक्ट करने के बाद, वहाँ पर आपको सत्तर हज़ार का कोर्स उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे मिल जाएगा और आप यहाँ पे एक बहुत बड़ा डिस्काउंट लेंगे, अपनी तैयारी को बहुत ज़्यादा मजबूत बनाएंगे। तो जल्दी से जल्दी अपना कोर्स सेलेक्ट कीजिए, इस कोड को लगाइए, अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। धन्यवाद।
अब सरकार ने जब ये देखा कि जितने भी ये ज़मींदार हैं सारे, ये हाई कोर्ट्स तक जा रहे हैं, ये कोर्ट तक अदालतों में अपील कर रहे हैं, अपनी पिटीशन डाल रहे हैं, अपने अधिकारों का हनन बता रहे हैं इस चीज़ को, तो यहाँ पे सरकार 1951 में पहला कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लेकर आती है, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। इसमें दो मेन प्रोविजन लाई थी सरकार, एक आर्टिकल 31 ए और एक आर्टिकल 31 बी। इन प्रोविजन के अकॉर्डिंग सरकार को ये अधिकार देते थे ये प्रोविजन कि जहाँ पे सरकार किसी की भी प्रॉपर्टी जो है उसको एक्वायर कर सकती है, उसको ले सकती है, अगर वहाँ पे ज़मीन का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो ठीक तरह से नहीं हो रहा है या फिर ज़मीन का एकत्रीकरण किया जा रहा है, वो संपत्ति जो जहाँ पे ज़मीन का एकत्रीकरण हो रहा है और इस चीज़ को रोकने के लिए सरकार ये प्रोविज़न लाती है, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लेकर आती है। यहाँ पे अब जब ये अमेंडमेंट आया तो ज़मींदारों ने अब इसका विरोध करना शुरू कर दिया। ज़मींदारों ने अब ये कहना शुरू कर दिया कि ये जो नया अमेंडमेंट लाई गई, लाया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, ये भी हमारे फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेशन कर रहा है, हनन कर रहा है उनका, और सरकार के पास ऐसी कोई भी ताकत नहीं है, पार्लियामेंट के पास ऐसी कोई पावर नहीं है कि हमारे फंडामेंटल राइट्स को हमसे छीन सके या उनका वॉयलेशन कर सके। इन सब के बाद इस फ-, इस फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के ऊपर कई सारे लोगों ने अपनी प्रतिक्रियाएं दी और कई सारे केसेस गए सुप्रीम कोर्ट तक भी, हाई कोर्ट तक गए, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक गए। ऐसे कई सारे बड़े-बड़े केसेस सामने आए भारत के उस समय पे। इनमें से कुछ मामले ऐसे थे जो 1951, आ, में जो एक केस आया था Shankari Prasad Singh Deo versus Union of India, ये एक केस था। इसके बाद में 1965 में आपका है Sajjan Singh versus state of Rajasthan, और इसके बाद में एक बड़ा केस आता है, ये एक ऐसा केस आया 1967 में, Golaknath case, Golaknath versus state of Punjab. ये जब केस आया तो इसके बारे में आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट की उस समय की सबसे बड़ी बेंच इस केस को सुनने के लिए बैठी हुई थी। कम से कम 11 जजेस थे उस बेंच के अंदर। तो 11 जजेस की ये बेंच थी, एक बड़ा केस था। और इस केस की खास बात ये थी कि सुप्रीम कोर्ट ने इन, इस केस के अंदर, गोलकनाथ के जो केस था, इसमें पिछले जितने भी केस थे, सज्जन सिंह का जो केस था स्टेट ऑफ राजस्थान के साथ, उसके बाद उसके पहले जो आपका, आ, शंकरी प्रसाद देव का जो केस था, आ, यूनियन ऑफ इंडिया के साथ में, इन सारे केस को इंटरकनेक्ट करके गोलकनाथ वाले केस का जजमेंट अपना सुनाया था। इन सबको देखा गया था और इसके बाद में गोलकनाथ केस में सुप्रीम कोर्ट ने अपना एक लैंडमार्क जजमेंट दिया। जजमेंट देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट जुडिशियली रिव्यू करेगा कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट को अगर वो किसी भी फंडामेंटल राइट्स का हनन कर रहा है। मतलब देश की जनता के अगर किसी भी मौलिक अधिकार का अगर यहाँ पे वायलेशन हो रहा है तो, और ये पार्लियामेंट के द्वारा कोई भी ऐसा एक्ट लाया गया जिसके तहत वो वायलेशन हो रहा है, तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ये पावर रखता है। सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा कि आर्टिकल 13 क्लॉज 2 के तहत यहाँ पे वो उस एक्ट को वॉइड डिक्लेयर कर सकता है, हटा सकता है, और साथ ही साथ में उसको जुडिशियली रिव्यू भी कर सकता है।
तो यहाँ पे अब जब ये चीज़ें होती हैं, आ, एक तरह से कहा जाए कि सरकार और जुडिशरी के बीच जो टसल था, जो खींचतान थी, अब वो शुरू हो चुकी थी। इस बीच में केशवानंद भारती जो थे वो इसमें इस बीच में क्या कर रहे थे कि 1959 में करीबन 19 साल की जब उनकी उम्र थी तो उन्होंने संन्यास ले लिया था, अपने घर को छोड़ दिया था। इसके बाद में वो केरला के जो कासरगोड है, कासरगोड में श्री एडनीर मठ है, वहाँ पे करीबन 2 साल बाद ही उनको 21 साल की उम्र में उस मठ का शंकराचार्य बना दिया जाता है। शंकराचार्य की उन्हें पदवी मिल जाती है, मतलब उनको उसका हेड बना दिया जाता है। तो ये यहाँ पे अपनी ये जो पूरा, आ, मठ था इसको संभालने लगते हैं। एडनीर मठ के पास केरला के अंदर बहुत बड़ी ज़मीन थी उनके पास में, ये इनके पास ज़मीन हुआ करती थी और यहाँ पे अब ये केशवानंद भारती इस मठ को संभालना शुरू करते हैं। इनके गाइडेंस में उस समय एडनीर मठ ने कई सारी अच्छे काम भी किए। इन्होंने संस-, आ, संस्कृत वेद पाठशालाएँ बनवाई, आ, इंग्लिश मीडियम स्कूल बनवाए, कन्नड़ा मीडियम, मीडियम स्कूल बनवाए, साथ में इन्होंने आपके जूनियर कॉलेज को बनवाया। तो ये सारे काम केशवानंद भारती के, आ, जब वो उसको हेड कर रहे थे तब ये एडनीर मठ कर रहा था। अब तक केशवानंद भारती का देश की जो जुडिशरी और पार्लियामेंट के बीच में वो टसल चल रहा था, खींचतान चल रही थी, इसमें उनका कोई भी रोल नहीं था। अब तक वो इस, इन सबसे दूर थे एक तरह से। लेकिन Golaknath versus state of Punjab का ये जो केस था, इसमें सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद एक बार फिर से देश भर के जितने भी ज़मींदार थे उनके लिए एक तरह से गेट खुल गए थे दोबारा से पिटिशन डालने के। अब वो फिर से एक बार हाई कोर्ट्स में जाने लगे, उनकी पिटिशन जाने लगी, क्योंकि इस केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ी बात यह कह दी थी कि पार्लियामेंट अगर कोई भी ऐसा एक्ट लाती है, अमेंडमेंट करती है जो कि वायोलेशन कर रहा होगा हाँ फंडामेंटल राइट्स का लोगों के, तो सुप्रीम कोर्ट उसको रिव्यू करेगी और इसके बाद उसको हटा भी सकती है, अगर वो उसको वॉइड डिक्लेयर कर सकती है अगर वो हनन कर रहा होगा किसी भी मौलिक अधिकार का। लेकिन अब हुआ क्या यहाँ पे कि 2 साल यहाँ से बीतते हैं गोलकनाथ केस से। 1967 में Golaknath versus state of Punjab का केस हुआ था। यहाँ से 2 साल बीते और 1969 में केरला गवर्नमेंट ने क्या किया कि उनके जो लैंड रिफॉर्म्स एक्ट थे 1963 के लैंड रिफॉर्म्स एक्ट, उसमें 1969 में केरला की सरकार एक बदलाव करती है, एक अमेंडमेंट लाती है और उसके तहत केशवानंद भारती की जो ज़मीन थी एडनीर मठ की, उसमें से कई बड़ा हिस्सा जो था वो सरकार उसको अधिकृत कर लेती है, उसको ले लेती है। यहाँ अब एंट्री होती है केशवानंद भारती के इस पूरे लैंड रिफॉर्म्स के मामले में। मार्च 1970, 1970 को केरला गवर्नमेंट के इस एक्ट को केशवानंद भारती ने हाईकोर्ट में पहले चैलेंज कर दिया। उन्होंने कहा कि यहाँ पे मेरे फंडामेंटल राइट्स का हनन हो रहा है, उनको वायलेट किया जा रहा है। और कौन-कौन से उन्होंने अपने फंडामेंटल राइट्स बताए थे? उन्होंने बताया था right to equality, right to property और right to religion. Right to religion को भी वो यहाँ पे लेके आए थे सामने। उन्होंने कहा कि मेरे इन राइट्स का हनन हो रहा है। और इसके बाद में जब ये मामला हाईकोर्ट में चला था केरला में, तो वहाँ पे केरला हाईकोर्ट ने ये कह दिया था कि जो आपको कंपनसेशन इसमें दिया जा रहा है आपको सिर्फ वही दिया जाएगा, लेकिन आपकी ज़मीन जो है वो ले ली जाएगी, आपको जो इस्टेब्लिश एक प्रोसीजर है उसके तहत। यहाँ से केशवानंद भारती पहुँच जाते हैं सुप्रीम कोर्ट। अब ये सुप्रीम कोर्ट में अपनी पिटिशन डाल देते हैं।
सुप्रीम कोर्ट ये यहाँ पे पहुँचते हैं, लेकिन इसी के अगले साल 1971 में ये जो जुडिशरी और सरकार के बीच का जो टसल अभी शुरू ही हुआ था, ये अपनी रफ्तार पकड़ लेता है। और ये अब कैसे रफ्तार पकड़ता है कि पार्लियामेंट ने सरकार को, जो सरकार ने, पार्लियामेंट ने सुप्रीम कोर्ट को अपना अब एक जवाब दिया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को आपको याद होगा गोरखनाथ के केस में सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि जो भी पार्लियामेंट अपना अमेंडमेंट लाएगी, कोई भी चेंज करेगी, अगर वो फंडामेंटल राइट का हनन कर रहा होगा तो हम उसको रिव्यू करेंगे, जुडिशियली उसका रिव्यू किया जाएगा। लेकिन यहाँ पे सरकार क्या करती है, पार्लियामेंट क्या करती है, सुप्रीम कोर्ट को अपना जवाब देती है कुछ नए अमेंडमेंट्स को लाके। सरकार यहाँ पे कुछ नए अमेंडमेंट्स लाती है। इस समय देश के प्रधानमंत्री जो थी वो थी इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी और 1971 में पार्लियामेंट लाती है अपना twenty fourth constitution amendment. Twenty fourth constitution amendment लाती है। इसमें कहा गया कि हम आर्टिकल 368 के तहत, 368 के तहत कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ला सकते हैं, कर सकते हैं, और अगर हम कोई संशोधन करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, कोई अमेंडमेंट लाते हैं, तो यहाँ पे उसे आर्टिकल 13 क्लॉज 2 के तहत judicial review नहीं कर सकती। ये यहाँ पे बोल दिया। सुप्रीम कोर्ट उसे निरस्त नहीं कर सकती, वॉइड डिक्लेयर नहीं कर सकती। एक तरह से ये माना गया इस समय पे कि इंदिरा गांधी की जो सरकार थी ये एक तरह से तय करना चाह रहे थे कि फंडामेंटल राइट्स को अमेंड किया जा सकता है या नहीं, तो ये सब यहाँ पे अपना करना चाह रहे थे और साथ में एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर पार्लियामेंट सरकार अपने पास रखना चाह रही थी। इसके बाद अब क्योंकि ये खींचतान अब शुरू हो ही चुकी थी जुडिशरी और सरकार की, तो जुडिशरी को एक तरह से चैलेंज करने के लिए सरकार ने तीन और अमेंडमेंट्स को जनता के सामने रखा, पार्लियामेंट में रखा। ये अमेंडमेंट थे 25वां constitution amendment, twenty fifth constitution amendment, जिसमें बेसिकली एक तरह से सुप्रीम कोर्ट की पावर को ही छीन लिया गया था। ये बदलाव करते हुए कि कॉन्स्टिट्यूशन की अगर कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अगर सरकार कोई भी किसी की ज़मीन छीनती है, किसी की ज़मीन लेती है, तो सुप्रीम कोर्ट कंपेंसेशन उसका डिसाइड नहीं कर सकता, सुप्रीम कोर्ट उसमें दखल नहीं दे सकता, ना ही उसका कंपेंसेशन जो है वो डिसाइड कर सकता है। इसके बाद में ट्वेंटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लाती है सरकार। इसमें कहा जाता है कि जो प्रिंसली स्टेट्स थी उनका जो प्रिवी पर्स उन्हें दिया जाता था उसको यहाँ से ख़त्म कर दिया गया। और ये सारे वो मामले थे अगर आप देखें तो कि जिनमें सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन कुछ और था और पार्लियामेंट ने उसके बाद एक अमेंडमेंट लाकर उसे चैलेंज कर दिया। एक तरह से यहाँ पे मतलब आप देखें कि पार्लियामेंट लगातार सुप्रीम कोर्ट को चैलेंज करे जा रहा था। और इसके बाद में फिर 1972 में ट्वेंटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लेकर आती है पार्लियामेंट। यहाँ पे ये जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लाया गया था ट्वेंटी नाइन्थ, इसमें केरला सरकार के, केरला स्टेट के, राज्य के दो लैंड रिफॉर्म्स एक्ट थे, जिनमें केशवानंद भारती ने भी जिनको, जिस एक्ट को चैलेंज किया था कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उन्हें फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के आर्टिकल 31 बी के नाइन्थ स्केड्यूल में डाल दिया जाता है इन दोनों एक्ट्स को। अब ये नाइन्थ स्केड्यूल क्या था, ये एक तरह से प्रोटेक्शन की तरह से काम करता था, एक तरह से शील्ड की तरह से। ये इस तरह से काम करता था शील्ड की तरह से कि नाइन्थ स्केड्यूल में अगर किसी भी एक्ट को अगर डाल दिया गया है तो वहाँ पे ये था कि जुडिशरी जो है वो उसको रिव्यू कर ही नहीं सकती। इसको अगर डाल दिया गया नाइन्थ स्केड्यूल के अंदर तो यहाँ पे अब जुडिशरी जो है वो इसको कर ही नहीं सकती रिव्यू, और ना ही एक तरह से आप ये देखिए कि चाहे वो ये देख पाएगी जुडिशरी कि वो किसी के फंडामेंटल राइट का हनन कर रहा है या नहीं कर रहा है। कुल मिला के जुडिशरी इसको छू नहीं पाएगी उस एक्ट को, उस अमेंडमेंट को, अगर वो नाइन्थ स्केड्यूल में डाल दिया गया। तो यहाँ पे क्या करती है पार्लियामेंट के जो केरला सरकार के दोनों लैंड रिफॉर्म्स एक्ट थे उन्हें नाइन्थ स्केड्यूल में डाल, डाल दिया जाता है एक तरह से उसका प्रोटेक्शन करने के लिए। अब केशवानंद भारती एक तरफ इनके सामने इतनी सारी समस्याएं खड़ी हो गई कि एक के बाद एक अमेंडमेंट आते जा रहे हैं इनके केस के बाद, और उसके बाद में जो टसल है वो बढ़ता जा रहा है जुडिशरी के साथ पार्लियामेंट का। इन सब के चलते केशवानंद भारती ने क्या किया कि इन सारे के सारे अमेंडमेंट्स को क्लब करके इन सभी के खिलाफ अपना जो इनको सुप्रीम कोर्ट में जाके चैलेंज कर दिया। इन सभी के खिलाफ उन्होंने यहाँ पे अपना पिटीशन डाल दिया। खास करके इनका जो केरला सरकार का जो दो एक्ट थे उनके खिलाफ जो इनका एक तरह से मामला चल रहा था उसको इन्होंने उस पर प्रायोरिटी बेसिस पर रखा और यहाँ पे अपना इनका जो पिटीशन थी उसको डाल दिया। और इसके बाद अब शुरू हो जाता है यहाँ से Kesavananda Bharati versus state of Kerala case. अब सुनवाई इस केस की शुरू होती है। केशवानंद भारती की तरफ से जो उनके वकील थे वो थे नानी पालकीवाला। नानी पालकीवाला यहाँ पे उन्हें रिप्रेजेंट कर रहे थे। केशवानंद भारती का इस केस में यहाँ पे कहना था सुप्रीम कोर्ट से कि पार्लियामेंट की जो पावर है वो काफ़ी लिमिटेड होनी चाहिए, इतनी ज़्यादा एक्सट्रीम पावर, एक्स्ट्रा पावर पार्लियामेंट के पास में नहीं दी जानी चाहिए, क्योंकि आर्टिकल 13 क्लॉज 2 के तहत ये साफ तौर पर कहा गया है कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो किसी भी प्रकार से उनका हनन नहीं किया जा सकता है। साथ में इनका ये भी कहना था यहाँ पे केशवानंद भारती का कि कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा है वो लाया इसीलिए गया था कि भारत के जो लोग हैं उन पे दोबारा से आके कोई रूल ना कर पाए, कोई उनके ऊपर एक तरह से एक्सट्रीम पावर ऐसी किसी को ना मिल जाए कि कोई उन पे फिर से एक बार ब्रिटिशर्स की तरह रूल करे। तो ये सब चीज़ यहाँ पे इन्होंने कही थी कि फंडामेंटल राइट्स का जो है वो हनन नहीं होना चाहिए और पार्लियामेंट के पावर के जो पावर्स हैं वो इतने ज़्यादा नहीं होने चाहिए, वो लिमिटेड होने चाहिए। यहाँ पे अब दूसरी तरफ जो केरला सरकार थी उनके जो रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने क्या कहा था यहाँ पे, उनकी बहुत ज़्यादा चौंका देने वाली एक बा, जो बात थी वो सामने आई थी। केरला सरकार की के तरफ से जो बयान था वो ये था सुप्रीम कोर्ट के सामने, उन्होंने कहा कि आर्टिकल 368 के तहत, 368 के तहत पार्लियामेंट के पास ये सारे पावर्स होते हैं। पार्लियामेंट के पास इतने सारे पावर्स होते हैं कि वो आपके राइट्स को ले सकता है, वो आपके जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ये सब कुछ ले सकता है, आपके जो रिलीजन है वो सब कुछ ये आ, वो आपकी डेमोक्रेसी तक को हटा सकता है। तो ये चीज़ यहाँ से कही गई थी कि पार्लियामेंट के पास सारे के सारे यहाँ पे पावर्स हैं। अब सुप्रीम कोर्ट के सामने सबसे बड़ा सवाल और सबसे बड़ा इशू जो था वो ये था इस समय कि उनको एक तो ये देखना था कि जो ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट है और जो ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन का, ये सही है भी या नहीं। यहाँ पे क्योंकि अब जो अमेंडमेंट जो पार्लियामेंट लेकर आई थी ये सही है या नहीं इसको देखना। तो साथ ही साथ में एक बहुत बड़ा सवाल था, एक और इशू था, वो ये था कि क्या पार्लियामेंट के पास सच में इतने ज़्यादा अनलिमिटेड पावर्स होने भी चाहिए या नहीं कि वो फंडामेंटल राइट्स का हनन कर सके।
केस चलते चलते अब यहाँ पे ये केस की रोज़ प्रायोरिटी लेवल पे आ, सुनवाई होती थी। अड़सठ दिन निकल जाते हैं, 68 डेज यहाँ से निकले। बताया जाता है कि 100 से ज़्यादा केसेस को साइडलाइन किया गया इस केस को प्रायोरिटी पर सुनने के लिए, इसको जल्दी से जल्दी सुनने के लिए, ख़त्म करने के लिए। और आज तक की सुप्रीम कोर्ट के इतिहास की सबसे बड़ी बेंच, करीबन 13 जजेस की बेंच जो थी वो इस केस में बैठी थी। 24 अप्रैल 1973 को इस केस का 703 पन्नों का जजमेंट आता है। एक काफ़ी बड़ा जजमेंट, 703 पन्नों का जजमेंट आता है 24 अप्रैल 1973 को। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे क्या कहा कि पहली बात तो ये कि जो पार्लियामेंट है, ये मान लिया जाता है कि पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी हिस्से में बदलाव कर सकती है, संशोधन कर सकती है, उसे अमेंड कर सकती है, लेकिन पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन के Basic Structure को नहीं छू सकती, उससे छेड़छाड़ नहीं कर सकती है। और जुडिशरी का किसी भी अमेंडमेंट को पार्लियामेंट के द्वारा किए गए उसे रिव्यू करने का जो अधिकार है एक तरह से वो Basic Structure ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर आता है। तो इसकी वजह से आप हमसे ये हमारा अधिकार नहीं छीन सकते हैं, कुल मिलाकर बात यह। और ऐसा कहते हुए सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट का ये जो अमेंडमेंट था कि कोई भी अगर उन्होंने बदलाव किया है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर किसी भी एक्ट में, तो यहाँ पे जो जुडिशरी है वो उसको रिव्यू नहीं करेगी, judicial review उसका नहीं हो सकता है। इसे सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे खारिज कर दिया। इस केस में करीबन ये जो तेरह जजेस थे, जो तेरह जजेस की बेंच थी, उनमें से सात जजेस के डिसीजन जो था उसके फेवर में थे। सेवन टू सिक्स का ये पूरा रेशो था हाँ जजेस का जो जजमेंट आया था उस पर हामी जो जिन जिन्होंने एग्री किया था। केशवानंद भारती यहाँ पे अपने मठ की ज़मीन का जो उनका केस चल रहा था वो तो हार गए, लेकिन केशवानंद भारती की वजह से, इस केस की वजह से, Kesavananda Bharati versus state of Kerala case की वजह से पार्लियामेंट की जो पावर थी वो लिमिटेड हो गई। उन्होंने जो अपील की थी कि पार्लियामेंट की जो पावर है वो लिमिटेड होनी चाहिए, इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपना एक, एक लैंडमार्क जजमेंट दिया, एक ऐसा जजमेंट दिया जिसने एक तरह से कहा जाए कि डेमोक्रेसी को, Indian Democracy को बचा लिया। और इस तरह का एक पूरा सिस्टम तैयार हुआ कि जहां सरकार के पास एब्सोल्यूट पावर नहीं रहेगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बहुत ही बैलेंस तरीके से जुडिशरी और पार्लियामेंट के बीच का जो टसल, जो खींचतान चल रही थी, एक लंबा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, उसको एंड कर दिया, ख़त्म कर दिया। लेकिन केशवानंद भारती केस के जजमेंट के बाद इंदिरा गांधी का बताया जाता है कि वो खुश नहीं थी जो जजमेंट आया था उससे, और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को एक तरह से सबक सिखाने के लिए कुछ ऐसी चीज़ की गई थी कि एक दिन बाद ही इस केस के, केशवानंद भारती केस के जजमेंट के एक दिन बाद ही 26 अप्रैल 1973 को इंदिरा गांधी सरकार ने तीन सीनियर जजेस के होते हुए, तीन सीनियर जजेस जस्टिस सेलत, जस्टिस ग्रोवर और जस्टिस हेगड़े के होते हुए एक जूनियर जज जो थे उनसे, उन्हें सुपरसीड करके, जस्टिस ए एन राय जो थे उनको सुपरसीड करके सीजेआई बना दिया, भारत का चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बना दिया गया। तीनों सीनियर जजेस को सुपरसीड करते हुए एक चौथे जज को लाके यहाँ पे सीजेआई बना दिया जाता है।
जो ये जो जस्टिस ए एन रे थे, इनके बारे में बताते हैं कि ये उस साइड में थे, आ, पक्ष में थे जहाँ पे ये था कि पार्लियामेंट के पास सारी पावर्स होनी चाहिए। इन्हें यहाँ पे सीजेआई अपॉइंट कर दिया जाता और इस चीज़ से, इस बात से नाखुश होकर जो बाकी तीनों सीनियर जजेस थे वो शुरुआत में छुट्टियों पर चले गए। उसके बाद में उन्होंने एक महीने के अंदर ही मई में रिज़ाइन कर दिया। यहाँ से तीनों सीनियर जजेस ने, तीनों ने अपना रेजिग्नेशन यहाँ पे डाल दिया था। अब ये लेकिन पहली बार नहीं था जब सीनियरिटी जो प्रिंसिपल होता है सीजेआई बनने का, भारत के अंदर जो अपॉइंटमेंट सीजेआई का अपॉइंटमेंट होता है उसका सीनियरिटी प्रिंसिपल फॉलो किया जाता है। लेकिन ये पहली बार नहीं था कि जब इसको फॉलो नहीं किया गया था। इंदिरा गांधी के पहले उनके पिता जो थे जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने भी 1964 में कुछ ऐसा किया था। उन्होंने जस्टिस गजेंद्र गडकर को सीजेआई बना दिया था, जस्टिस इमाम जे के, हाँ, जे को सुपरसीड करते हुए। यहाँ पे रीज़न ये दिया गया था कि इमाम जे जो हैं वो मेंटल एक तरह से इलनेस से थोड़ा सा सफ़र कर रहे हैं, उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है और इसके चलते जस्टिस गजेंद्र गडकर को यहाँ पे सीजेआई बनाया जा रहा है। तो ये सब चीज़ें पहले भी हुई थी, इंदिरा गांधी के पिता भी ये कर चुके थे। इंदिरा और जुडिशरी का जो कॉन्फ्लिक्ट था वो इतना लंबा चला इसके बाद भी कि जिसके बाद भारत को अपने आपातकाल के दिन भी देखने पड़े। और ये सब चीज़ें जो थी वो 1973 से आप देखें तो 75 में उसके बाद आपातकाल लगा है और किस तरह से लगा है वो हमने आपको आप अपनी एक वीडियो में बता दिया है, वो वीडियो भी आप पूरी देख सकते हैं। ये था पूरा Kesavananda Bharati versus state of Kerala case, जिसको हमने पूरे एक कहानी के फॉर्मेट में आपको बता दिया कि किस तरह से ये शुरुआत हुई थी, कैसे केशवानंद भारती का इसमें इन्वॉल्वमेंट हुआ, इसके बाद किस तरह उन्होंने अपना पक्ष रखा, फिर सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट के बीच की जो टसल थी, जो कॉन्फ्लिक्ट था, वो कैसे इसमें आगे बढ़ा और इसके बाद में इसका आफ्टरमाथ, इसके जो बाद में रिजल्ट्स निकले हैं वो क्या निकले हैं। तो ये सब कुछ आज हमने आपको बता दिया। इसमें आपको कई सारी UPSC से रिलेटेड बहुत सी इन्फॉर्मेशन मिली होगी, आपको जुडिशियल रिफॉर्म्स के बारे में, आपको यहाँ पे अमेंडमेंट्स के बारे में, ज़मींदारी एबोलिशन एक्ट के बारे में पता चला होगा, साथ ही साथ में किस तरह से कौन कौन से अमेंडमेंट, कौन कौन से बदलाव किए गए थे कॉन्स्टिट्यूशन में वो पता चला होगा, और सबसे बड़ी बात इस लैंडमार्क जजमेंट के बारे में आपको यहाँ पे पता चला है। आपको studyiq के कई सारे कोर्सेज, P2I बैच का भी जो कोर्स है पूरा प्रीलिम्स टू इंटरव्यू, वो सब आपको इस वीडियो के लिंक में मिल जाएगा। यहाँ पे आपको कई सारे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, वहाँ पे जाके आपको सिर्फ वीजे लाइव कोड लगाना है और इस कोड को लगाते ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। जो सत्तर हज़ार का कोर्स है वो आपको तीस हज़ार रुपये मिल जाएगा। साथ ही साथ में आप हमारे कई सारे वीडियोज़ वहाँ पे देख सकते हैं, आपको एक प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आपको वहाँ पे सारे हमारे वीडियोज़ दिख जाएंगे। इसी तरह से हम आपको कई सारी रिसर्च करके, कई सारा मटेरियल गैदर करके फिर आपको यहाँ पे कहानी के फॉर्मेट में सारी चीज़ें सुनाते हैं। तो उम्मीद है आपको एपिसोड पसंद आया होगा। अपनी भी आप जितने टॉपिक्स हमें बता सकते हैं, आपके टॉपिक्स पे वीडियो लाए जाएंगे, हम भी अपनी तरफ से आपके लिए वीडियोज़ लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।